हरियाणा की मशहूर डांसर sapnachoudhary पर केस दर्ज हुआ है। sapnachoudhary के जो चाहने वाले हैं, जो उसके फैंस हैं, उसके लिए एक बुरी खबर सामने आ रही है। sapnachoudhary समेत उसकी मां और उसके भाई के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का मुकदमा दर्ज हुआ है। दहेज में क्रेटा गाड़ी मांगने और मारपीट करने का भी आरोप लगा है। तो फरीदाबाद जो महिला पुलिस थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है और इस मुकदमे में बयालीस तोले सोना और बाकी दहेज का सामान देने की भी बात आई है। तो ये पूरा मामला क्या है, तो उसकी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो दहेज में क्रेटा गाड़ी मांगने की बात सामने आ रही थी, साथ ही तीनों पर मारपीट मारपीट करने का भी आरोप लगा है। हालांकि अब तक यह नहीं मालूम चल पाया कि आखिर मुकदमा करने की क्या वजह रही है। इतना ज़रूर है पता है कि sapnachoudhary और उसके परिवार के खिलाफ फरीदाबाद पलवल महिला थाने में पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। तो ये मामला क्या है? हरियाणा की मशहूर डांसर sapnachoudhary उसके भाई करण और मां के खिलाफ पलवल महिला थाने में दहेज उत्पीड़न, मारपीट सहित गंभीर धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। मुकदमा sapnachoudhary की भाभी ने दर्ज कराया है। दर्ज मुकदमे में आरोप लगाया है कि दहेज में क्रेटा गाड़ी की मांग की गई थी, लेकिन जब क्रेटा कार नहीं दी गई तो पीड़िता का उत्पीड़न व मारपीट का सिलसिला शुरू हुआ। फिलहाल पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। हरियाणा की मशहूर डांसर sapnachoudhary एक बार फिर से विवादों में आ गई है, क्योंकि पहले भी ये पर्सनल लाइफ से विवादों में रह चुकी है। इस बार उसके भाई करण सहित मां नीलम पर दहेज मांगने का आरोप व भाई पर अप्राकृतिक यौन शोषण करने जैसे गंभीर आरोप लगे हैं। पलवल की रहने वाली sapnachoudhary की भाभी ने महिला थाने में दी शिकायत में कहा कि साल 2018 में उसकी शादी नजफगढ़ दिल्ली के रहने वाले sapnachoudhary के भाई करण के साथ हुई थी, जिसमें शादी पर उसके परिवार ने बयालीस तोले सोना व दहेज का बाकी सामान भी दिया था। इसके अलावा उसने शादी का आयोजन दिल्ली के होटल में करने के लिए कहा गया था, जिसका खर्च करीब बयालीस लाख था। साथ ही तीन लाख रुपए मिलनी में खर्च हुए थे। से ही उसे दहेज के लिए प्रताड़ित किया गया और उसके साथ कई बार मारपीट की गई। जब पीड़िता की बेटी पैदा हुई तो उसके ससुराल वालों ने बेटी के छुछक में क्रेटा गाड़ी की मांग की। शिकायत के मुताबिक छुछक में पीड़िता के पिता ने तीन लाख नगद व सोना चांदी व कपड़े दिए। क्रेटा गाड़ी नहीं मिलने पर वह उसे क्रेटा गाड़ी लाने के लिए प्रताड़ित करने लगे। 26 मई 2020 को उसके पति ने शराब के नशे में उसके साथ मारपीट की और अप्राकृतिक यौन संबंध बनाए। शिकायत में कहा गया है कि करीब छः महीने पहले वह अपने पिता के घर पलवल आ गई, जिसकी शिकायत उन्होंने महिला थाना पुलिस को दी। महिला थाना पुलिस के द्वारा इसमें पीड़ित के पति करण, ननंद sapnachoudhary, माता नीलम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। मामले में किसी भी आरोपी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। पुलिस का कहना है कि जांच की जा रही है। डीएसपी सत्येंद्र पूरे मामले की जांच कर रहे हैं। तो ये पूरी जानकारी थी आप लोगों तक शेयर की है और आप इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।